हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो माई यूट्यूब चैनल रिवीव कॉर्णर बाई परवीन और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ मीशो के कुर्ता सेट का हॉल जो की बहुत ही खुबसूरत है तो हॉल को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से यह कहना चाहती हूँ कि अगर आपने अब तक मीशो का एप डाउनलोड नहीं किया है तो मेरे दिये हुए रेफरल कोड से आप डाउनलोड करिए जिससे कि आपको फर्स परचेस पर अप्टू 100 रुपीज का डिसकाउंट मिल जाता है अगर आपको कोई भी प्रोड़क्ट पसंद आता है तो उसका कोड मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप उस कोड के थ्रू अपने एप पे जा करके इसे चेकाउट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना यह हॉल सबसे पह इसके उपर इंबरोडरी हुई है भूआ यह बहुत एक खुबसूरत इंबरोडरी है है यह आप देख पा रहे होंगे यह thread से hand work किया गया है flower और leaf का और बाकी इधर पर लगे हुए है यह बहुत एक खुबसूरत है इसके neck के पास देखिए इसका जो fabric है यह rayon है quarter sleeve है इसकी 3-4 और नीचे की तरफ यह पूरी plane है नीचे की तरफ कोई work नहीं है बस neck पे ही आपको यह design मिल जाती है इसी quality rayon की अच्छी है price भी अच्छी इसका price भी है मैं coat के साथ mention कर दूएंगी description box में आप देख लीजिएगा यह इसका plazo है waist पे elastic है back side है और यह front side है front side पे भी आपको ऐसे hand work मिल जाता है pearl का और thread का जिसे की plazo भी खुब्सूरत लगता है बिल्कुल plane नहीं लगता है कि इतना चौड़ा इसका flare है बहुत जादा भी नहीं है बहुत कम भी नहीं है दोनों लिक पे आपको back side में plane मिलता है और पे इस तरह का वर्क मिलता है पर्ल और शेट से फैब्रिक रेओन क्वालिटी वाइस अच्छी है यह सेकेंड कुर्ता सेट है क्रीम शेट कह सकते है या ओफ वाइट कह सकते हैं इसे यह भी रेओन फैब्रिक है लाइट वेट रेओन है और यह जो वाटर ड्रॉप शेप में आपको मिल जाता है गोल्डन प्रिंट एल्बो लेंथ की स्लीव है इसका नेक है नेक पर आपको यहां पर यह स्कूप नेक डिजाइन मिल जाती है एक बटन भी गोल्डन कलर का लगा हुआ ओल ओवर गोल्डन प्रिंट है इस पर लेंथ काफ लेंथ की है यह भी लुक वाइस बहुत प्यारी है यह इसका ट्राउजर प्लास्टिक लगी हुई है वेस्ट पे सेम प्रिंट है इस पर भी सेम फैब्रिक रहां सेम प्रिंट गोल्डन प्रिंट है इस पर भी बनी हुई है कि दुद्ध हैवी वाली रियोन नहीं है लाइट बेट रियोन है जो समर्स के लिए बहुत अच्छी हो इसके साथ दुपट्टा भी मिलता है आज सिलका दुपट्टा है यह डबल शेड में है मरून एंड पिंक का शेड है बांधिनी दुपट्टा इसके चारों तरफ से इस तरह से गोल्डन लेस लगी हुई है जो कि इस दुपट्टे के खुबसूरती को बढ़ा दे रही है प्लेन नहीं है गोटा लगने की वज़े से दुपट्टा बहुत प्यारा लगता है पहनने बहुत प्यारा लुकाता है इसका और इस तरह के बांधिनी दुपट्टे तो आज कल ट्रेंड में है तो यह भी यह सारे प्रोडर का जो प्राइस है मैं दिस्क्रिक्शन बॉक्स में दे दूंगे लगबग 700 नियर अबाउट की थी यह नेक्स्ट है और फ्राइट कलर का प्लाजो एंड खुरता सेट यह भी इंब्रॉइडरी है इस पर बनी हुई यह वी शेप में नेक है इसका बैक सैट में कॉलर लगी हुई है और यहां पर देखिए मोतियों का लड़ी पुरा लगा हुआ है उपर से नीचे तक नेक पे जो की लूप के साथ है से अटैच है इसकी स्लीव है थ्री फॉर्थ लेंद्थ की इसकी कॉटन है इसके स्लीव पे इस तरह से इंब्रोइडरी हुई है मशीन इंब्रोइडरी है यह भरी हुई पहनने पर बहुत प्यारा लगता है यह कुर्टा कॉटन फैब्रिक है अब समल में यूज कर सकते हैं खादी कॉटन जैसे होता नहीं यह उस तरह का है इसके बैक साइड पर भी इस तरह से इंब्रोइडरी हुई है काफ लेंद की है और नीचे की तरफ से पूरी प्लेन है यह नीचे की तरफ यह कॉटन के ही धागे वाली लेस लगी हुई है कि नीचे की तिरफ लगी हुए साइड में नहीं लगी हुए इसके साथ यह प्लाजो मिला है इसकी वेस्ट इसके साथ खेश तरख्या डोरी जैसे बना हुआ है धागे का कि यह पूरा जैसे कट वर्क का कॉटन आता था है फाइब क इसतरा का है जैसे क्पैंप यहां देख पारें मैं मैं धागे से पूरा औलका पिछ यह है आप कह सकते हैं जो चिकन वाली फैबरिक आती है चिकन फैबरिक फूस तरह की और इसके प्लाजो पे भी इंब्रोइड्री हुई है स्में इंब्रोइड्री जो कुर्ते पे मिलती है वही इस पे भी मिल जाती है आपको इसके प्लाजों पे जो इंब्रोइडरी है वो सिर्फ एक ही लेक पे है बोथ साइड नहीं है सिर्फ राइट वाले लेक पे इस तरह का वर्क है लेफ्ट लेक पे कोई वर्क नहीं है पर यह जो धागे वाला वर्क है जो फैब्रिक के साथ ही है यह औल ओवर है पूरी है और अलग से जो इंब्रोइडरी हुई है यह सिर्फ एक ही साइड में इसका प्लेयर इतना है कि बहुत ही प्यारा कुर्टा है यह समर के लिए पर्फेक्ट जैस्ट भी मेरे पास कुर्टा सेट है यह रेऊन फैबरिक का है व ह्युआता है इसका है बहुत प्यारा कैर ट्रेंडिंग व्यूत हुआ है गोल्डन वर्क ने सौरी यह प्रेंट फोर्ड प्रेंट किनिक जो स्लिव ये तरिफॉर्ध है कि मुर्ड ए गुल्डन प्रेंट पुरा नीचे तक हुआ है और सबसे लास्ट में नीचे आपको से बाॉडर में जाता है गोल्डन यह जो गोल्डन प्रेंट है यह सिर्फ फ्रंट साइड में है बैक पर पूरी प्लेन है यह बैक पर कोई प्रेंट नहीं है इसका कलर बहुत प्यारा है और गोल्डन के साथ बहुत खुब्सूरत लग रहा है यह दे आउन फैब्रिक है अगेन कमपोटेबल और यह है इसका प्लाजो वेस्ट पे लास्टिक लगी हुई है और नीचे की तरफ सेम जैसा कुर्टे पे प्रेंट हुआ है गोल्डन कलर का वैसे ही नीचे यहां प्लाजो के लाइन पे वैसा ही सेम प्रेंट आपको मिल जाता है रियोन फैब्रिक इसका भी है बहुत कमपोटेबल है और अफोर्डिबल रेंज में आपको मिल जाता है मेशो पे और मेरे रेफरल से अगर आप डाउनलोड करते हैं अब तो आपको फर्स पर्चेस पे 100 रुपी आफ तो मिल ही जाता है तो आज बस इतना ही प्रोड़क्ट था जिसका रिव्यू मैंने आपके साथ शेयर किया अगर आपको मेरे वीडियो जरा भी हेलफुल लगता है आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक करिए सस्क्राइब करिए और मेरे वीडियो को शेयर करिए फ्रेंड्स और फैम तुमें से भी कोई प्रोड़क्ट पसंद आता है तो आप मेरे जाकर के वह वीडियो देख सकते हैं उसमें आपको इसके कोड वगरा भी मिल जाएंगे जिसे क्या आसानी से आप इससे सर्च कर पाएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक्स क्क्रिश्टर्व का थे दियुक मेंसा झथाएंगे ङॉकिए विपाएंगे प्रोड़क्ट झाल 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 झाल